कहानी Pehli Nazar Ka Pyar. एक छोटे से शहर में आरव नाम का एक लड़का रहता था। वह हमेशा अपने काम में व्यस्त रहता था और उसे प्यार मोहब्बत में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसके दोस्तों ने कई बार उसे प्यार के बारे में समझाने की कोशिश की, लेकिन आरव को लगा कि प्यार सिर्फ फिल्मों और किताबों में होता है। एक दिन आरव को अपनी मां के कहने पर बाजार जाना पड़ा। वह हमेशा की तरह जल्दी जल्दी काम निपटाकर घर लौटना चाहता था। बाजार में उसकी नजर अचानक एक लड़की पर पड़ी। वह लड़की सब्जियों की दुकान पर कुछ खरीद रही थी। उसकी सादगी, उसकी हंसी और उसके चेहरे की मासूमियत ने आरव को वहीं रोक दिया। आरव की नजरें उस लड़की से हट ही नहीं रही थीं। उसने पहले कभी ऐसा महसूस नहीं किया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके दिल की धड़कनें अचानक इतनी तेज क्यों हो गईं। वह लड़की जब अपनी खरीदारी खत्म कर चली गई तो आरव भी बिना कुछ खरीदे उसके पीछे पीछे चल पड़ा। लड़की का नाम सिया था। सिया एक साधारण परिवार से थी और अपने माता पिता के साथ रहती थी। आरव ने उसकी हर आदत को ध्यान से देखा, उसके हर हाव भाव को समझने की कोशिश की। हर दिन वह बहाने से बाजार जाने लगा, बस सिया की एक झलक पाने के लिए। एक दिन आरव ने हिम्मत जुटाई और सिया से बात करने की कोशिश की। वह कुछ कहने ही वाला था कि सिया ने मुस्कुराते हुए कहा, आप रोज यहां आते हैं, कुछ खरीदते नहीं, बस देखते रहते हैं। क्या बात है? आरव थोड़ा झिझकते हुए बोला, वो दरअसल मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। सिया ने हंसते हुए कहा, तो फिर कहिए ना। आरव ने अपनी हिम्मत जुटाई और कहा, मैंने कभी किसी के लिए ऐसा महसूस नहीं किया जैसा आपके लिए करता हूं। शायद यह पहली नजर का प्यार है। सिया ने उसकी आंखों में देखा और फिर हल्की मुस्कान के साथ बोली, आप बहुत सीधे सादे हैं, लेकिन मुझे यह बात अच्छी लगी। मुझे भी आपसे बात करने का मन करता था, पर मैंने कभी हिम्मत नहीं की। इस तरह आरव और सिया की पहली मुलाकात हुई और धीरे धीरे उनकी दोस्ती प्यार में बदल गई। दोनों ने एक दूसरे के साथ समय बिताना शुरू किया और वे समझ गए कि वे एक दूसरे के लिए ही बने हैं। आरव को अब प्यार पर यकीन हो गया था। उसने सिया से वादा किया कि वह हमेशा उसके साथ रहेगा और सिया ने उसे विश्वास दिलाया कि वह भी उसे कभी अकेला नहीं छोड़ेगी। इस तरह पहली नजर का प्यार धीरे धीरे एक गहरी और सच्ची मोहब्बत में बदल गया और दोनों ने अपने प्यार को एक नया सफर दिया।